तेरह फरवरी आज है national women's day, जिसको कि हम एक ऐसी महान शख्सियत के जन्मदिवस के अवसर पर मनाते हैं जिसने भारतीय राजनीति में महिलाओं का एक अलग स्थान बनाने में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भूमिका अदा की थी और महिलाओं के अधिकारों के लिए एक के कह सकते हो कि लड़ाई लड़ी थी और बहुत सारे संगठन भी बनाए थे। तो आज हम बात करने वाले हैं sarojininaidu के बारे में, जिनके जिनको कि हम भारत की कोकिला या फिर nightingaleofindia के नाम से भी जानते हैं। तो आज हम अपनी इस वीडियो में उन्हीं के जीवन से रिलेटेड कुछ एक चीज़ों के बारे में बात करेंगे। सो बिगिनिंग फॉर Vikunj में आपका स्वागत है। अगर हम बात करें sarojininaidu जी के बारे में, जिसको हम भारत की कोकिला पे भरत कोकिला भी कह सकते हो कि कहते हैं, उनका जन्म 13 फरवरी आज ही के दिन 1879 में हैदराबाद में एक बंगाली ब्राह्मण फैमिली में उनका जन्म हुआ था। वे एक इंडियन पॉलिटिकल एक्टिविस्ट भी थी और इसके साथ साथ बहुत अच्छी पोइट भी थी वो, ठीक है। उन्होंने बहुत कम उम्र से ही क्या है पोइट्री करना शुरू कर दिया था। अगर हम उनके निकनेम की बात करें, उनको उनको भारत कोकिला या फिर भारत की बुलबुल या फिर nightingaleofindia के नाम से भी हम जानते हैं। nightingaleofindia या फिर भारत कोकिला उनको महात्मा गांधी जी के द्वारा उनका ये नाम उनको दिया गया था। और उनकी शिक्षा की बात की जाए तो उन्होंने किंग्स कॉलेज लंदन और गिर्टन कॉलेज कैम्ब्रिज से क्या अपनी पढ़ाई पूरी की है। इसके लिए उनको जब, अ, क्या नाम है, उन्होंने एक पोयम लिखी, लिखी थी जिसके के लिए क्या उनको जो निज़ाम थे उस टाइम पे, सेवेंथ नंबर के जो निज़ाम थे उनके हैदराबाद के, उन्होंने स्कॉलरशिप दी थी। कौन थे वो निज़ाम? मीर कासिम अली खान ने क्या है स्कॉलरशिप दी थी, जिसके थ्रू क्या है वो लंदन एंड कैम्ब्रिज पढ़ने गए थे। अगर हम उनके बहुत सारे, वैसे तो उन्होंने बहुत सारी किताबें लिखी हैं, बट उनके नोटेबल काम्स में से अगर मैं बात करूं तो द गोल्डन थ्रेशोल्ड, जो कि 1905 में उनकी सबसे पहली बुक पब्लिश हुई थी, कहाँ पे, लंदन में, ये बहुत ज्यादा पॉपुलर है उनकी एक बुक। और नेक्स्ट है in the bazaars of the Hyderabad, जो कि 1912 में पब्लिश हुई थी। इसके बाद अगर हम बात करें इनके जीवन के बारे में तो ये पहली ऐसी महिला है जो कि 1925 में पहली president of Indian National Congress भी बनी थी, पहली महिला थी वो बनने वाली। और इसके अलावा 1947 से लेकर इनकी डेथ तक, दैट मीन्स कि मार्च 1949 तक ये governer भी रही थी कहाँ की, यूनाइटेड प्रोविंस की, दैट मीन्स कि आज के उत्तर प्रदेश की ये पहली governer भी रही थी, पहली महिला governer भी कह सकते हैं हम, ठीक है। इन्होंने अपने जीवन से ही क्या है काफी सारी मिसाल कायम की थी। जैसे कि अगर हम बात करें इनकी क्या नाम है शादी के बारे में, तो इन्होंने क्या है एक इंटरकास्ट मैरिज की थी 1898 में, इंटरकास्ट मैरिज की थी गोविंद, अ, गोविंदा लाल जुलू नायडू से, ठीक है। तो ये एक इंटरकास्ट मैरिज थी और दोनों के परिवार के सहमति से ये शादी करवाई गई थी। इसके अलावा इनको क्या है 1911 में इनको एक टाइटल से नवाजा गया था जिसका कि नाम है कैसरे हिंद, एक मेडल था जो इनको दिया गया था इनके सोशल वर्क को लेकर, जो कि इन्होंने क्या है जो फ्लड रिलीफ के टाइम पे लोगों की सेवा की थी उसको लेकर। बट उन्होंने अपना ये टाइटल कुछ समय के बाद जब जलियांवाला बाग मैसेकेयर हुआ था तो उसके प्रोटेस्ट में उन्होंने अपना टाइटल वापस कर दिया था। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये बहुत ज्यादा फेमस पॉलिटिशियन भी रही थी और उन्होंने भारत की आज़ादी से जुड़े हुए बहुत सारे आंदोलनों में भाग लिया था और एक गांधी जी के साथ इन्होंने क्या है स्पेशली हम कह सकते हो कि बहुत सारे आंदोलनों में बढ़ चढ़ के भाग लिया था। तो उन्हीं में से कुछ एक हैं अगर हम बात करें तो वो काफ़ी सारे ऐसे आंदोलन हैं जिन्होंने इन्होंने भाग लिया था। उससे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि इन्होंने क्या है, इन्होंने अपने राजनीति के सफ़र की शुरुआत करें तो 1909 में सबसे पहले किससे, मुकुल लक्ष्मी रेड्डी जी से मिले थे, जिन, जिनकी हेल्प से उन्होंने बाद में द वुमेन्स इंडियन एसोसिएशन की स्थापना की थी 1917 में, और इसके बाद 1914 में गांधी जी से मिले थे, ठीक है। और उसके बाद क्या है, ये एनी बेसेंट के साथ मिलकर इन्होंने क्या यूनिवर्सल सफरेज की भी ये कह सकते हो कि हिमायत की थी और सभी को वोट देने का अधिकार की बात इन्होंने रखी थी। और इनके काफी ज्यादा क्लोज संबंध थे, कह सकते हो कि काफी ज्यादा क्लोजली जुड़ी हुई थी काफी अदर पॉलिटिशियंस के साथ भी, लाइक गोपाल कृष्ण गोखले से भी जुड़े थे, रविंद्रनाथ टैगोर से भी काफी ज्यादा जुड़े हुए थे। और इन्होंने 1917 में गांधी जी के सत्याग्रह मूवमेंट को भी ज्वाइन किया था। बट हाँ, ये क्या एक नॉन वायलेंस में बिलीव करने वाली महिला थी, ठीक है। और इसी के साथ साथ क्या है, ये 1909 के 1919 के क्या है all India home rule league की, की भी हिस्सा रही थी और उन्होंने इनका, इसको काफी ज्यादा फेवर किया था। और उसी के बाद से क्या the government of India act 1919 आया था। इन्होंने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में भी पार्टिसिपेट किया था। और जैसा कि गांधी जी ने महिलाओं को शामिल होने से मना किया था काफी सारे आंदोलन में, बट फिर भी इन्होंने 1930 में सॉल्ट मार्च में दांडी यात्रा में भी इन्होंने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया था 6 अप्रैल 1930 में। इसी की वजह से इनको जेल भी जाना पड़ा था। तो राजनीति अपने क्या है, एक तरीके से स्वतंत्रता जो संग्राम था उसको लेकर जो आंदोलन चलाए गए थे उस बार, उस समय में इनको काफी बार जेल भी जाना पड़ा था। इन्होंने सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो कि लंदन में हुई थी 1931 में, उसमें भी पार्टिसिपेट किया था कांग्रेस के साथ मिलकर। और 1942 के क्विट इंडिया मूवमेंट में भी इन्होंने पार्टिसिपेट किया था और इसकी वजह से इनको 21 महीनों के लिए जेल भी जाना पड़ा था, ठीक है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि बहुत अच्छी पोइट थी और बहुत कम उम्र से इन्होंने लिखना शुरू कर दिया था। तो इनके कुछ अगर मैं राइटिंग्स की बात करूं तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो इन्होंने 12 साल की उम्र में ही एक प्ले लिखा था, मोहिर मुनीर, जो कि पर्शियन लैंग्वेज में इन्होंने लिखा था, क्लियर। और जो कि इन, जो हैदराबाद के जो निजाम थे उनके उनके द्वारा इसको काफी ज्यादा पसंद किया गया था। नेक्स्ट है द बर्ड ऑफ टाइम, जो कि 1912 में पब्लिश हुआ था, ठीक है। एक नेशनलिस्ट बुक थी जो कि लंदन एंड न्यूयॉर्क में पब्लिश हुई थी। इसके अलावा द ब्रोकन विंग है जो कि 1917 में पब्लिश हुई थी, जो कि ये कह सकते हो कि जो मोहम्मद अली जिन्ना थी उनकी एक तरीके से बायोग्राफी थी। इसके अलावा काफी सारी ऐसी चीजें हैं जो कि इनकी पब्लिश नहीं हुई थी और कुछ पब्लिश हुई, उन सभी चीजों को मिलाकर इनकी एक किताब थी या एक कलेक्शन बनाया गया था जो था the feather of the dawn, जो कि 1961 में आया था और इसको एडिट किया था इन्हीं की बेटी ने, पद्माजा नायडू ने। इसके बाद अगर हम बात करें तो एक समय ऐसा आता है जब इनके जो, जो जीवन का जो सफर है उसका अंत हो जाता है और वो होता है 2 मार्च 1949 को कार्डियक अरेस्ट की वजह से इनकी मृत्यु हो जाती है। कहाँ पर? लखनऊ में। और उसी के साथ इनके जीवन का ये सफर खत्म हो जाता है। बट इनके जीवन की लेगेसी बहुत ज्यादा ही कह सकते हो अच्छी है और लोगों को मोटिवेट करने वाली है। इसी वजह से हम 13 फरवरी के दिन को हम वुमेन्स डे के तौर पर भी सेलिब्रेट करते हैं, क्योंकि इन्होंने महिलाओं के लिए हमेशा अपनी आवाज बुलंद की थी और उनके अधिकारों की रक्षा के लिए काफी सारे संगठन बनाए थे, जैसे कि विमेंस इंडियन एसोसिएशन बनाया था, जो आज भी क्या है महिलाओं के अधिकारों के लिए काफी ज्यादा आवाज बुलंद रखता है। इसके अलावा एडमंड ग्यूसे, उन्होंने क्या किया था, इनके काफी उन्होंने इनको एक टाइटल दिया था द मोस्ट एनकम्पलिश्ड लिविंग पोइट का इनको टाइटल दिया था 1919 में। इसके अलावा सरोजनी नायडू की सबसे पहली बायोग्राफी थी द sarojininaidu, वो 1966 में पब्लिश हुई थी। और इन्होंने क्या एक तरीके से 1917 में, मैंने आपको बताया ना, वुमेन्स इंडियन एसोसिएशन बनाने में हेल्प की थी, जिसके थ्रू क्या महिलाओं के अधिकारों की जो आंदोलन, अधिकारों की जो बात है वो हमेशा से आज भी रखी जाती है। आज भी महिलाओं को जो अधिकार मिले हुए हैं इसमें काफी ज्यादा योगदान इसी कह सकते हो एसोसिएशन का है। इसके अलावा क्या है, 1918 अगस्त में कहाँ पे बॉम्बे में क्या है एक तरीके से जब कांग्रेस, इंडियन नेशनल कांग्रेस का सेशन था तो इन्होंने विमेन्स राइट्स को लेकर तब अपनी बात सबसे पहले रखने की शुरुआत की थी। तो इनके जीवन से जुड़ी हुई कुछ एक चीजें थी जो आज हमने डिस्कस की है। So big, big, thanks for watching and good luck student. Video अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।